जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, जैसे कि आप पीछे बोर्ड पे देख रहे हैं। इसमें से कुछ जानकारियां जुड़ी हैं ऑनरी रैंक की pension के बारे में। जी हां दोस्तों, ऑनरी रैंक तो मिला हुआ है लेकिन pension पे बेनिफिट नहीं मिल रहा, एक अगले रैंक की pension नहीं मिल रही। तो इसी पे मैं आपको आगे जानकारी दूंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी हैं Commutation के बारे में। कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट भी केंद्र सरकार का साथ दे रही है। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट भी पेंशनर के फेवर में नहीं दिख रही है, तो इसी पे मैं आपको आगे जानकारी दूंगा। कुछ जानकारियां जुड़ी हैं OROP 3 के पीपीओ के बारे में। कुछ पेंशनर्स की शिकायत थी OROP 3 के पीपीओ के बारे में, तो उसका भी मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा इसी वीडियो में आगे। कुछ और जानकारियां जुड़ी है नोशनल इंक्रीमेंट के बारे में। कुछ पेंशनर्स की कैटेगरी है नोशनल इंक्रीमेंट लेने की, तो उसी पे मैं आपको कुछ जानकारी दूंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा जब आप पूरा वीडियो देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां, सही जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी, ऑनरी रैंक मिला लेकिन बेनिफिट pension पर नहीं मिल रहा। जी हां दोस्तों, बहुत से ऐसे ऑनरी रैंक हैं जिनको ऑनरी रैंक तो मिल गया लेकिन pension पे बेनिफिट नहीं मिल रहा, एक अगले रैंक की pension नहीं मिल रही। जैसा आपको बताया, जिन हवलदारों को ऑनरी मिली हुई है तो दोस्तों वो pension ले रहे हैं ऑनरी नायब सूबेदार की, जो 2006 से पहले के है। जो पेंशनर 2006 के बाद आए हैं ऑनरी नायब सूबेदार 24 साल से ऊपर, उनको मिल रही है रेगुलर नायब सूबेदार की pension. तो दोस्तों एक डिफरेंस तो यही हो गया। दूसरा डिफरेंस है कि जो नायब सूबेदार है 28 साल के, जी हाँ दोस्तों कुछ नायब सूबेदार है 28 साल के, वो भी घर आ गए हैं लेकिन उनको सूबेदार की pension नहीं मिल रही, बल्कि इन नायब सूबेदारों को ऑनरी मिल रखी है, रिटायरमेंट के बाद ऑनरी मिली हुई है लेकिन सूबेदार की pension नहीं मिल रही। तो दोस्तों एक डिफरेंस तो यहां पर आ गया। फिर दोस्तों सूबेदार जो है 28 साल के, 30 साल के, इनको भी ऑनरी मिल रखी है लेकिन इनको ऑनरी सूबेदार मेजर की pension नहीं मिल रही। तो दोस्तों दूसरा डिफरेंस यहां पे आ गया। तो दोस्तों इन पेंशनर्स का कहना है कि ऑनरी देने का मतलब क्या हुआ जब बेनिफिट ही नहीं मिल रहा pension पे। तो दोस्तों ये केस उठा रखे हैं आर्मी हेडक्वार्टर के समक्ष कि जिनको ऑनरी मिल रखी है तो उनको नेक्स्ट रैंक का बेनिफिट दिया जाए। जी हां दोस्तों, नेक्स्ट रैंक का pension पे बेनिफिट दिया जाए। तो दोस्तों जो नायब सूबेदार है उनको सूबेदार की pension दी जाए जिनको ऑनरी मिली हुई है नायब सूबेदार को, और जिन सूबेदारों को ऑनरी मिल रखी है तो उनको सूबेदार मेजर की pension दी जाए। तो दोस्तों ये यहाँ पे बहुत बड़ी डिमांड है इन रैंकों की। जी हाँ दोस्तों, तो मैं इनका पूरा सपोर्ट करता हूं और अपने वीडियो के माध्यम से ये बात आगे तक मैं पहुंचाता हूं कि इन रैंकों को ऑनरी रैंक का बेनिफिट दिया जाए अगर इनको ऑनरी मिल रखी है।
चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। PENSIONERS ने कहा बहुत बार SPARSH पर पीपीओ चेक कर लिया लेकिन orop 3 का पीपीओ नहीं शो हो रहा। जी हाँ दोस्तों, बहुत से PENSIONERS SPARSH पे अपना orop 3 का पीपीओ चेक कर रहे हैं। कई बार चेक करने के बाद उनको वहां पर कोई पीपीओ नजर नहीं आ रहा, शो नहीं हो रहा। दोस्तों इसके लिए आपको एक काम करना है, सीधा आपको कॉल लगानी है पीसीडीए कस्टमर केयर के पास। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप पूछेंगे कि कॉरिजेंडम पीपीओ बना भी है या नहीं बना उनकी तरफ से। अगर आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बन गया है, अगर पीसीडीए SPARSH कहता है कि आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बन गया है, तो दोस्तों अगर शो नहीं हो रहा SPARSH पे तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, कई पेंशनर के पास मैसेज आ गया है कि उनका कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट कर दिया गया है, लेकिन जब पेंशनर SPARSH पे जाता है, वहां पे देखता है तो वहां पर उसे नहीं मिलता orop 3 का पीपीओ। तो इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, थोड़ा आप इंतजार करें, कुछ टाइम बाद आपका पीपीओ वहां पे शो होने लगेगा। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। सूबेदार मेजर ऑनरी लेफ्टिनेंट की सर्विस टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट के हिसाब से 30 साल की दी है। जी हाँ दोस्तों, जैसा पीसीडीए SPARSH कहता है कि हम ऑनरी लेफ्टिनेंट को जिनकी 30 साल से ऊपर की सर्विस है उनको हम 30 साल की ही pension देंगे, लेकिन इनकी pension 30 साल से ऊपर की बनती है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों सूबेदार मेजर की अगर आप टोटल क्वालिफाइंग सर्विस देखें जिनको ऑनरी मिल रखी है, तो क्या उनकी 30 साल की सर्विस है? नहीं, इनकी ज्यादातर सर्विस 30 साल से ऊपर ही की है। तो दोस्तों टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्यों लाया गया, इनकी pension में टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्यों लाया गया, मेरा यह सवाल है। तो दोस्तों कुछ डॉक्यूमेंट है, कुछ क्लियरेंस है इस पर, जिसके बेस पर इनका टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट बढ़ाया जाएगा। जैसा मैंने आपको कल रात वाले वीडियो में भी बताया था, इनका टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट बढ़ाना बहुत जरूरी है। मैं बात कर रहा हूं सूबेदार मेजर ऑनरी लेफ्टिनेंट की या फिर ऑनरी कैप्टन की। तो दोस्तों इनकी टोटल सर्विस को देखते हुए इनकी जो pension बनती है वो 30 साल से ऊपर ही बनती है, चाहे वो orop 3 में दी जाए या फिर orop 2 में दी जाए। OROP 1 तक, orop 2 तक टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट नाम का कोई शब्द था नहीं, टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट कुछ नहीं था। लेकिन जैसी orop 3 में छियालीस तीन सौ pension दी गई ऑनरी लेफ्टिनेंट की, वैसी पीसीडीए SPARSH ने एक वर्ड लगा दिया टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट, यानी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट के हिसाब से आपको pension 30 साल की मिलेगी। दोस्तों इसके खिलाफ मैं शुरू से हूं। कुछ ऑनरी लेफ्टिनेंट है जो इस पर कोर्ट केस करना चाह रहे हैं, जैसा मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था। तो दोस्तों कुछ नंबर मैं उनसे लूंगा ऑनरी लेफ्टिनेंट के, और उनका एक ग्रुप बनेगा जो जो कोर्ट केस करना चाह रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों पीसीडीए SPARSH बता रहा है कि ये मैटर हमने अभी उठाया है ऊपरी लेवल तक, ऊपर तक ये बात पहुंचाई है कि इनकी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट इनकी बढ़ाया जाए। जी हाँ दोस्तों, 30 साल से ऊपर इनकी टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट करी जाए, ताकि pension पे जो बेनिफिट है वो 32 साल, 33 साल, 34 साल पे दिया जाए, यानी जितनी इनकी क्वालिफाइंग सर्विस है, जितनी क्वालिफाइंग सर्विस करके घर आए हैं।
तो दोस्तों ये मैटर अभी ऊपर लेवल तक है, जैसे मैंने आपको कल बताया था, और हम उम्मीद कर सकते हैं कि ऑनरी लेफ्टिनेंट ऑनरी कैप्टन का टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट बढ़ाया जाएगा और फिर उसी के हिसाब से उनको pension मिलेगी जितनी उनकी क्वालिफाइंग सर्विस है। नहीं तो दोस्तों फिर कोर्ट केस करना होगा। जब दोस्तों अगर पीसीडी SPARSH भारत सरकार नहीं मानती तो फिर कोर्ट केस ही एक रास्ता बचा है। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। सरकार का कहना Commutation के पीरियड को कम करना रेगुलर पॉलिसी के खिलाफ है। जी हाँ दोस्तों, सरकार को कितनी बार अपील डाली गई है कि PENSIONERS का Commutation का पीरियड कम किया जाए। पंद्रह साल का उनका Commutation का पीरियड नहीं बनता है, दस से ग्यारह साल बारह साल में ही उनकी रिकवरी पूरी हो जाती है। तो फिर भारत सरकार पंद्रह साल तक क्यों रिकवरी करती है आपकी pension में से Commutation की? तो दोस्तों ये मामला सरकार के पास भी उठाया था, तो सरकार कहती है कि ये पॉलिसी के खिलाफ है, यानी जो इसकी रेगुलर पॉलिसी है उसके खिलाफ है। पे कमीशन में भी ऐसा नहीं कहा है कि जो Commutation का पीरियड है उसे घटा दिया जाए, ये शुरू से ही चलता आ रहा है। लेकिन दोस्तों ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट भी सरकार का साथ दे रही है। जैसा मैंने आपको कल एक खबर दी थी कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में भी कहा गया है कि पीरियड यहां पे कम नहीं हो सकता Commutation का। तो दोस्तों कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट भी सरकार का साथ दे रही है। ऐसा क्यों, क्यों साथ दे रही है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट केंद्र सरकार का? ये तो दोस्तों जब जजमेंट आ जाएगा तभी पता लगेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या पैराग्राफ कोट कर रखे हैं। चलते अगली जानकारी की तरफ। नोशनल इंक्रीमेंट के तीन रूल समझिए। जी हाँ दोस्तों, नोशनल इंक्रीमेंट की भी अलग-अलग कैटेगरी है। जो पेंशनर 2006 से पहले आए हैं उनके लिए कोई जुलाई का इंक्रीमेंट या फिर जनवरी का इंक्रीमेंट नहीं है। दोस्तों वो कभी भी किसी भी महीने में रिटायर हुए हों 2006 से जो पहले आए हैं, अगर वो रिटायर हुए हैं और उससे पहले जो उनको एक इंक्रीमेंट मिला है, अगर उसके बीच में एक साल का गैप है तो उनको नोशनल इंक्रीमेंट मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये मैंने आपको बहुत पहले भी बताया है। एक और चीज दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा, एक साल का पूरा गैप होना चाहिए, यानी तीन सौ पैंसठ दिन का पूरा एक साल का गैप होगा तो आपको नोशनल इंक्रीमेंट मिलेगा। क्योंकि 2006 से पहले जो आपको एक इंक्रीमेंट मिलता था वो कभी भी मिल जाता था। जैसे कई PENSIONERS को अगस्त में मिल गया, फरवरी में मिल गया, जनवरी में मिल गया, कभी भी मिल जाता था, उसका कोई स्पेसिफिक मंथ फिक्स नहीं था। जी हाँ दोस्तों, कोई महीना फिक्स नहीं था, कभी भी आपको मिल पाता था। दोस्तों जो रूल्स हमें देखने को मिले नोशनल इंक्रीमेंट पे वो 2006 के बाद देखने को मिले, एक एक 2006 से। तो दोस्तों जो 2006 से पहले आए हैं PENSIONERS उनको नोशनल इंक्रीमेंट मिल पाएगा, भले ही वो किसी भी महीने में रिटायर हुए हों। फिर दोस्तों जो पेंशनर 2006 के बाद आए हैं, एक एक 2006 के बाद और 31/12/2015 के बीच में आए हैं, उनको सिर्फ 1 जुलाई का ही इंक्रीमेंट मिलेगा, सिर्फ 1 जुलाई का। यानी जो जून में रिटायर हुए अगर उनको जुलाई का इंक्रीमेंट नहीं मिला तब दोस्तों उनको एक जुलाई का इंक्रीमेंट मिल जाएगा। कंडीशन वही है कि जब आप रिटायर हुए हो और उससे पहले जो आपको एक इंक्रीमेंट मिला है उसके बीच में ठीक एक साल का गैप होना चाहिए। तो दोस्तों दूसरी कैटेगरी हो गई 2006 के बाद की। फिर दोस्तों एक और कैटेगरी है और ये है 2016 के बाद की। जी हाँ दोस्तों, सेवन सीपीसी के अनुसार इसमें दोस्तों दो पीरियड कर दिए गए, जो जून में रिटायर हुए उनको जुलाई का इंक्रीमेंट, जो दिसंबर में रिटायर हुए उनको जनवरी का इंक्रीमेंट। तो दोस्तों जो 2016 के बाद आए हैं तो अगर उनको जुलाई का इंक्रीमेंट नहीं मिला या फिर जनवरी का इंक्रीमेंट नहीं मिला तो उनको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ये सब कोर्ट केस के मैटर है, बिना कोर्ट केस करे यहाँ पे कुछ नहीं मिलने वाला। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा भारत सरकार की पॉलिसी है। भारत सरकार कोई ऑर्डर निकाल ही नहीं रही है, डीओपीटी इस पे कोई फाइनल ऑर्डर निकाल ही नहीं रही है, जिसके बेस पर PENSIONERS को कोर्ट केस करना पड़ रहा है और वो अपना हक ले रहे हैं। तो दोस्तों बस यही जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई है। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे। आपको और कुछ पूछना हो तो आप नीचे comment कर सकते हैं। ऐसी जानकारियां, एक्यूरेट जानकारियां आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें, उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.